Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग chapter five a pocket full of music को पढ़ेंगे। A pocket full of music, इससे हम लोगों को क्या समझ में आता है? A pocket full of music, हमारा जो जेब है, हमारा जो पॉकेट है, वो फुल ऑफ म्यूजिक है। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? हमारे पॉकेट में म्यूजिक है ना, इंटरेस्टिंग। आइए हम लोग देखते हैं। यहाँ पे दो बच्चों की कहानी है, जिनमें से एक बच्चे के पॉकेट में म्यूजिक है। तो सोचो ये कैसा होगा चैप्टर। तो हम लोग ये चैप्टर को पढ़ेंगे। क्वेश्चन आंसर का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और सारे दोस्तों को शेयर कीजिए। आइए हम लोग पढ़ते हैं ये interesting story, a pocket full of music. कैसा मज़ा आएगा इसमें, आइए देखते हैं हम लोग। Let us read a story about two brothers and how music save their lives. ये एक ऐसा स्टोरी है जिसमें दो भाई है, दो भाइयों की कहानी है और इन दोनों भाइयों की कहानी जो है म्यूज़िक ने बचाया। म्यूज़िक के वजह से इनका लाइफ बचा, नहीं तो ये लोग बहुत बड़े खतरे में पड़ जाते, बहुत बड़ा डेंजरस घटना हो सकता था। ये लोग भयानक जंगल में फंस चुके थे, भयानक जंगल में, जहाँ पे म्यूज़िक ही था इनको, इनका लाइफ बचाया। तो हम लोग पढ़ेंगे ये स्टोरी कैसे इनका लाइफ बचा। और क्वेश्चन आंसर का टेंशन मत लेना, क्योंकि क्वेश्चन आंसर का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पे भी लिंक मिल गया होगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। Ish whooshed the tiny brook in the dead of night. Tiny brook जो है मीन्स छोटा जो नदी होता है, नदी का जो पार्ट होता है, बहता हुआ नदी का पार्ट जो पत्थरों के बीच से गुजरता है, वैसा जो वहाँ से तेजी से निकलता हुआ वैसा उसमें से जो साउंड निकलता है वो है शाउच whooshed the tiny brook in the dead of night. Dead of night का मतलब आधी रात के समय में। Ribbit kerro kerro a dozen frogs so went splish splash in the puddle. और वहाँ पे दर्जनों, मतलब बारह तेरह चौदह, ऐसे बहुत ज़्यादा दर्जनों फ्रॉग्स जो थे वो कूद रहे थे इधर उधर। पानी में छींटा हो रहा था, पानी में छींटा पड़ रहा था, पडल छोटे गड्ढे जो होते हैं वो सब में। To the pitter patter of the gentle rain the koel sang coo coo coo. The koel sang, ये जो कोयल का आवाज़ था, to the pitter patter of the gentle rain, जब हल्की हल्की बारिश हो रही थी, पिट पाट जो आवाज़ होता है टिप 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 करके, वहाँ पे कोयल का भी गाना गाने का आवाज़ आ रहा था, कुक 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 कु, ठीक है। Biju could not sit still any longer. और बीजू तो था, उन दोनों भाइयों में से एक भाई का नाम था बीजू और एक भाई का नाम था वीजू। एक का था बिज्जू, एक का था वीजू।
तो बिज्जू जो था वो कोयल का आवाज़ सुन करके, बारिश का टिप टिप का आवाज़ सुन करके, नदी का वहाँ जो ब्रुक का आवाज़ जो था वो सब सुन करके, मेढक का कूदने का आवाज़ सुन करके उससे बैठा नहीं गया। वो कह रहा है उसके लिए तो म्यूजिक ही सब कुछ था। What what fantastic music was coming from the singing forest. इस फैंटास्टिक फैंटास्टिक म्यूजिक आ रहा है, गाना गाता हुआ, सिंगिंग करता हुआ फॉरेस्ट से। उसको ऐसा लग रहा, वो काफ़ी खुश हो गया इस तरह से आवाज़ें सुन करके। बारिश की आवाज़ है, फ्रॉग का आवाज़ है, कोयल का गाना गाने का आवाज़ है, है ना, जेंटल रेन जो बारिश हो रहा है उसका आवाज़ आ रहा है। तो काफ़ी खुश हो गया और वो कह रहा है what fantastic music was coming from the singing forest. He pulled out the morsing from his pocket, wet pocket, and joined the orchestra. Orchestra का मतलब आपको पता है क्या? ऑर्केस्ट्रा का मतलब होता है ऐसा स्टेज परफॉर्मेंस, ऐसा जगह, ऐसा प्रोग्राम जहाँ पे बहुत सारे सिंगर्स आते हैं, बहुत सारे सिंगिंग करते हैं, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट को बजाते हैं, उसको ऑर्केस्ट्रा बोलते हैं। ऑर्केस्ट्रा ऑर्गेनाइज कराया जाता है, प्रोग्राम होता है। तो इसको यहाँ पे ऑर्केस्ट्रा कहा गया। इतने सारे आवाज़ आ रहा है यहाँ से, फॉरेस्ट से, जंगल से, तो इसको ऑर्केस्ट्रा कहा जा रहा है। और इसी बीच बिज्जू क्या करता है, अपने पॉकेट से मॉर्सिंग निकालता है। मॉर्सिंग क्या होता है, इसी पे तो है स्टोरी। पॉकेट, पॉकेट में ही म्यूजिक है, यही है स्टोरी का ना टाइटल। तो पॉकेट से वो मॉर्सिंग को निकालता है। और मॉर्सिंग क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है। जैसे हमारा इंस्ट्रूमेंट कैसा, माउथ ऑर्गन होता है, मुंह से बजाने वाला, बहुत सारा छोटा छोटा इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे हम लोग म्यूजिक प्ले करते हैं। तो उसी तरह से मॉर्सिंग होता है, राजस्थान वगैरह वो सब एरिया में यूज़ किया जाता है। मॉर्सिंग को बजा करके म्यूजिक निकाला जाता है उससे बहुत अच्छा। तो बिज्जू के पॉकेट में मॉर्सिंग था, तो उसने वो उसको रहा नहीं गया और मॉर्सिंग को वो निकाल लिया अपने भीगे पॉकेट से, क्योंकि बारिश हो रहा था और भीग चुका था। और ऑर्केस्ट्रा ज्वाइन किया। ऑर्केस्ट्रा ज्वाइन किया मतलब वो जो वहाँ पे ग्रुपिंग चल रहा था फॉरेस्ट में, वो जो आवाज़ चल रहा था उसको ऑर्केस्ट्रा कहा गया। टी टी रिंगा डांगा रिंगा डांगा ट्वांग ट्वांग, his fingers and tongue moved in rhythm. उसके जो फिंगर्स हैं और उसका जो जीभ है, उसका जो टंग है, वो रिदम में मूव करने लगा म्यूजिक के साथ। And the sound from the morsing blended happily with the life all around. और उसके मॉर्सिंग से, उसका इंस्ट्रूमेंट से जो साउंड निकल रहा था वो खुशी खुशी चारों तरफ जो लाइफ चल रहा था उससे जुड़ गया। Next to him, उसके जस्ट बगल में, seated on the wide branch of a tamarind tree, जो चौड़ा सा जो ब्रांच है टैमरिन ट्री मतलब इमली का पेड़, टैमरिन ट्री मतलब इमली का पेड़ था, उसका चौड़ा सा जो एक डाल था, एक वाइड ब्रांच, ब्रांच जो था उसके ऊपर बैठा हुआ, उसके बगल में कोई और नहीं, उसका जुड़वा भाई था, his twin brother Viju, जिसका नाम मैंने अभी बताया, विजू। ओके, Was snoring away, वो खराटा मार रहा था, सो रहा था बिज्जू। उसको कोई मतलब नहीं म्यूजिक वगैरह से। बिज्जू यहाँ म्यूजिक बजा रहा है, इंजॉय कर रहा है फॉरेस्ट में, बारिश में, और विज्जू जो है खराटा मार रहा है, इंजॉय कर रहा है सोने को Viju. Both the boys were tired, दोनों ही लड़के जो थे वो काफ़ी थके हुए थे। But Biju's fingers itched to play the morsing, लेकिन बिज्जू का जो फिंगर था, बिज्जू का जो उंगली था, उसमें खुजली हो रहा था मॉर्सिंग बजाने के लिए। खुजली होना मतलब उसको बहुत उतावलापन था अंदर से कि हमको मॉर्सिंग बजाना, छटपटा रहा था। He love to play the morsing be it day और नाइट। उसको मॉर्सिंग बजाना बहुत पसंद था, चाहे वो दिन हो चाहे वो रात हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। Biju just love to play the morsing. Biju को बहुत प्यार था मॉर्सिंग से, लेकिन वहीं विज्जू तो था वो सोने में मशगूल था। विज्जू सो रहा था अपने चौड़ा सा ब्रांच जो था डाली के ऊपर, टैमरिन ट्री, इमली के पेड़ के ऊपर डाली में सो रहा था अपना। What were the boys doing up the tree in the dead of night? Dead of night का मतलब बीच रात, आधी रात में ये लड़के लोग क्या कर रहे थे आधी रात में पेड़ के ऊपर में? To cut a long story short, लंबा सा स्टोरी को शॉर्ट में बताते हुए, their mother Rangiyamma had fallen ill on her visit to their old grandmother. Rangiyamma जो उन दोनों भाइयों का मम्मी थी, वो अपने ओल्ड ग्रैंड मदर को विजिट करने गई थी और वहाँ पे मिलने गई थी और वहाँ पे वो बीमार पड़ गई, फॉलन इल, ठीक है। रंगी अम्मा उनकी मदर का नाम है, वो बीमार पड़ गई। कहाँ बीमार पड़ गई? ओल्ड ग्रैंड मदर मतलब बूढ़ी दादी को मिलने के लिए वो गई थी और वहाँ पे वो बीमार पड़ गई, Rangiyamma mother. Who lived on the other side of the forest. और ओल्ड ग्रैंड मदर कहाँ रहती थी? वो जंगल के उस पार रहती थी। Both the boys wanted to see their mother immediately when they heard the news of her illness. लेकिन दोनों ही बच्चे, दोनों ही लड़के जो थे अपने माँ को देखने के लिए बहुत उतावला हो रहे थे, बहुत देखने का मन कर रहा था कि मम्मी बीमार हो गई है। जैसे ही उन्होंने खबर सुना, न्यूज़ सुना कि मम्मी बीमार हो गई है, तो उन लोग छटपटाने लगे, उन लोगों को मन करने लगा कि हम लोग अभी तुरंत इमीडिएटली मिलेंगे मम्मी से। बट how to go, लेकिन कैसे जाएंगे, बीच में जंगल है, फिर भागीरथी और भागी अथाई है, भागीरथी आंटी भी है, उसकी कस्टडी में वो बच्चे थे। भागी अथाई जिनको प्यार से बोला जाता है, as they called their aunt, उनकी आंटी थी भागीरथी जिनको भागी अथाई प्रेम से बोलता था। Would not let them escape from their sight even for a minute. और भागी अथाई ऐसी स्ट्रिक्ट थी कि वो अपने नज़रों से इन दोनों बच्चों को एक मिनट के लिए भी जाने नहीं देगी। And to ask for permission, forget it, अगर उनसे परमिशन मांगा जाए तो भूल ही जाओ, उन परमिशन नहीं देने वाली है। Bhagi Athai was stricter than any policeman और टीचर they knew. उनको पता था कि भागी अथाई जो है वो पुलिसमैन, एक पुलिस और एक टीचर से भी स्ट्रिक्ट थी। She might have even locked them up in the barn to prevent them from running away. एक बार तो उन लोगों को बार्न में बंद कर दिया गया था। मतलब जहाँ पे पशु को रखा जाता है, जानवरों को रखा जाता है, वो सब घर में जहाँ पे पशु को रखा जाता है या फिर जहाँ पे अनाज को रखा जाता है, वो रूम जो होता है खेत में, वहाँ पे इन लोगों को एक बार लॉक कर दिया गया था। इन बच्चों को भागीरथाई लॉक कर दी थी इन लोगों को, ताकि ये लोग भाग ना पाए। तो ऐसी स्ट्रिक्ट लेडी थी वो Bhagirathi. They came up with a clever plan. इसीलिए दोनों बच्चे ने मिल करके एक चालाकी का प्लान बनाया। चालाकी से भाग जाएँगे हम लोग, भागीरथाई को बताएँगे ही नहीं। ले, भागीरथाई को पता पड़ेगा तभी तो वो पकड़ेगी हमें, अभी भागीरथाई को बताना ही नहीं है। The sun was going down, सूरज ढलने को था, शाम होने को था। The sky was a brilliant purple and orange, और स्काई का कलर ब्रिलियंट पर्पल और ऑरेंज कलर का हो रखा था। It was fast growing dark, और अंधेरा हो रहा था तेजी से। Bhagirathi got busy with her evening routine, और भागीरथाई अपना शाम का रूटीन में बिजी थी, अपना संध्या दे रही थी, उसके बाद संध्या पूजा पाठ कर रही थी, और पशुओं को जो जंगली जानवर थे, सॉरी जो घर के जो जानवर थे, गाय थे, बकरी थे, और जो भी घर का जो कैटल वगैरह होता उनको वो अपने जगह पे सेट कर रही थी। She lit a lamp and placed it near the tulsi plant and herded all the cattle and shut them in their sheds. और वो क्या की, एक लैम्प को जलाई अंधेरा होने पे और उसको तुलसी प्लांट के सामने रख दी, और सारे जो कैटल थे, जानवर थे, जो गाय भैंस जो भी थे, उन लोगों को शेड में अंदर कर दी। The boys cleaned up the courtyard and wash their hands and feet in readiness for dinner. और वो लोग जो दोनों बच्चे थे वो लोग हाथ पैर धो करके रेडी हो गए थे डिनर करने के लिए। Biju was humming a tune. Biju जो था वो बड़बड़ा रहा था कोई ट्यून, कोई गाना जैसा गाता है ना, वैसा बीजू मन ही मन हम्म, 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 ऐसा गाना गा रहा था। And even began to play the morsing as he would do in the evening time. और साथ ही साथ वो अपना मॉर्सिंग को भी बजाना स्टार्ट कर दिया था। ऐसा हूँ हूँ, गाना गाना गाते हुए अपना मॉर्सिंग को भी बजाना स्टार्ट कर दिया था, जैसा वो एवरी एवरी डे इवनिंग के टाइम में वो गाना बजाता था। They were on their best behaviour and pretended that everything was normal. और दोनों बच्चे ऐसा चतुराई से ऐसा बिहेव कर रहे थे, ऐसा दिखा रहे थे कि कुछ भी गड़बड़ नहीं है, हम लोग डेली जैसा है वैसा ही नॉर्मल है। क्योंकि उन लोग अंदर से प्लान बना लिया था कि हम लोग भागेंगे आज मम्मी से मिलने के लिए जंगल को पार करते हुए, ठीक है। लेकिन वो अथाई जो उनकी आंटी थी उनको दिखा नहीं रहा था वो। Suddenly a loud crackle and thud deafened their ears. What was that? Shrieked Bhagirathi as she ran to the front of the house towards the road. और अचानक से बहुत जोर से क्रैकल का साउंड आया, कट कट का साउंड आया और भड़ाम से जोर से आवाज़ आया। और भागीरथी अथाई जो थी वो दौड़ता हुआ चिल्लाती हुई, श्रीक्ड चिल्लाती हुई हाउस के बाहर निकली रोड के तरफ। At lightning speed four four feet Four Feet escaped from the backyard towards the forest. और लाइटनिंग स्पीड के साथ, बहुत ही तेजी के साथ दोनों बच्चे, फोर फीट मतलब दोनों ही लड़के, दोनों ही लड़के पीछे के दरवाजे से, आंगन से होकर के, बैकयार्ड से, पिछवाड़े की तरफ से वो लोग फॉरेस्ट की तरफ भाग गए। Puff puff thud thud their hearts thumped in fear and speed. इस तरह से पफ पफ थड थड का आवाज़ हो रहा था, उनका जो धड़कन था वो तेज़ हो गया था, दिल धड़क रहा था ज़ोर ज़ोर से, वो लोग डर से तेज़ी से भाग रहे थे। Soon the forest grew silent. अचानक से फॉरेस्ट जो है वो साइलेंट हो गया, जंगल में बहुत सन्नाटा था। And they knew that Bhagi Athai was not in hot pursuit. Hot pursuit मतलब उनको पता था कि भागी अथाई उनको छोड़ने वाले नहीं है, वो उनके पीछे जरूर आएगी उनको ढूंढने के लिए। They slackened their pace and burst into wild giggles. और वो लोग अपना स्पीड को थोड़ा सा डाउन किया, स्लो डाउन किया और काफ़ी वो लोग खिसिया गए एकदम, मतलब मतलब इरिटेट हो रहे थे। Bijju and Vijju were nine years old, दोनों नौ साल के थे, बिज्जू और विज्जू दोनों भाई। एंड they looked alike, और दोनों एक जैसे ही दिखते थे। Teachers and even friends often got confused as to who was who. Teacher और फ्रेंड जो है वो लोग भी कंफ्यूज होते थे क्योंकि ये दोनों ट्विंस थे, जुड़वा भाई थे, दोनों एक एक जैसे दिखते थे। तो टीचर्स और फ्रेंड्स जो थे वो लोग भी कंफ्यूज हो जाते थे कि बिज्जू कौन है और विज्जू कौन है, देखने में एक जैसे थे। आप लोगों के बीच में भी कोई जुड़वा भाई बहन ये होगा तो ज़रूर कमेंट करके हमें भी बताइए। But they were poles apart when it comes to the interest and talents. लेकिन दोनों एक जैसे दिखने में तो थे, लेकिन जब इंटरेस्ट और टैलेंट की बात आती है तो दोनों ही एक दूसरे से बहुत अलग थे। Biju was very good at music. Biju जो था वो म्यूजिक में बहुत अच्छा था, सिंगिंग में, ये सब म्यूजिक सुनना वुनना ये सब में बहुत उसको मज़ा आता था और बहुत प्यार करता था म्यूजिक को। Biju he could sing any song if he heard it once. वो कोई भी गाना को गा सकता था एक बार अगर वो सुन ले। But his love for the morsing was, लेकिन उसका जो मॉर्सिंग से प्यार था, वो जो मॉर्सिंग इंस्ट्रूमेंट था, जो बजाने वाला इंस्ट्रूमेंट उसका Pocket में रहता था, उससे उसका जो प्यार था was more, was more than that, और वो उससे भी ज़्यादा था। सबसे ज़्यादा प्यार वो अपने मॉर्सिंग से करता था, बजाने वाला जो यंत्र था Pocket में उसका वो। His grandfather had been famous morsing player. उसका ग्रैंडफादर, उसका दादाजी भी जो थे वो मॉर्सिंग प्लेयर थे, मॉर्सिंग बजाने वाले इंसान थे। No one else in the family had anything to do with the morsing until Biju at the age of four found it lying in a box and started to play it without having to be taught. तो किसी को उतना ध्यान नहीं था फैमिली में मॉर्सिंग को लेकर के, जबकि बिज्जू जो था वो चार साल का ही था और उसको एक बॉक्स में उसको वो मॉर्सिंग पड़ा हुआ मिला और वो बजाने लगा बिना सीखे हुए ही, without having to be taught. उसको कोई सिखाया नहीं था मॉर्सिंग बजाने, वो खुद ही चार साल की उम्र से ही बजाने लग गया, उसको मिला तो। घर के फैमिली मेम्बर को किसी को नहीं ध्यान था उस मॉर्सिंग के ऊपर। He loved the exciting sounds that would twang from it. Twang का मतलब होता है उसमें से जो साउंड निकलता है, स्ट्रॉन्ग रिंगिंग साउंड जो निकलता है।
मॉर्सिंग से। वो साउंड जो था वो बिज्जू को बहुत पसंद था। And he always carried the morsing in his pocket. और वो अपने Pocket में हमेशा मॉर्सिंग को लेकर के घूमता था और जब मन तब वो बजाता था। तो शायद इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल जो दिया गया था the music in music in pocket, pocket के अंदर म्यूजिक है, है ना। विजू वाज टोन डीफ। ऐसे डीफ का मतलब तो बहरा होता है, है ना, लेकिन यहाँ पे क्या मीनिंग है, Viju was stone deaf when it came to music. तो म्यूजिक का जब बात आता है तो विजू जो था उसका दूसरा भाई, वो एकदम बहरा, मतलब बहरा तरह का, बहरा के जैसा बिहेव करता था, मतलब उसको कुछ सुनना नहीं था, उसको सुनने का कोई इच्छा नहीं था, वो बहरा नहीं था, उसको सुनने का कोई मन नहीं था, वो सुनता ही नहीं था म्यूजिक, म्यूजिक में कोई इंटरेस्ट नहीं था। He had no interest in it, instead numbers made his world. लेकिन उसका जो दुनिया था वो नंबर्स था। And he was never tired of working out maths problems और डूइंग मेंटल मैथ्स। और वो कभी नहीं थकता था मैथ प्रॉब्लम को सॉल्व करने में और मेंटल मैथ्स को सॉल्व करने में। वो किसमें इंटरेस्ट था उसको, विजू को, मैथ्स बनाने में, मैथ्स सॉल्व करने में, मेंटल मैथ्स सॉल्व करने में वो उसको काफ़ी मज़ा आता था, वो कभी थकता नहीं था। He was famous at his school as a maths wizard. और अपने स्कूल में वो मैथ्स का जादूगर के नाम से फेमस था। उसको स्कूल में मैथ्स का विजार्ड कहा जाता था। विजार्ड का मतलब जादूगर, मैथ का विजार्ड मतलब वो आसानी से मैथ बना लेता था, उसको मज़ा आता था। Interestingly Biju had a phobia of maths. और मज़ेदार की बात तो ये है कि बिज्जू जिसको म्यूजिक पसंद था उसको मैथ्स से काफ़ी डर था, उसको फोबिया था। फोबिया का मतलब डर। Biju had a phobia of maths, maths से बिज्जू डरता था लेकिन विज्जू प्यार करता था। तो दोनों भाई का आप समझ गए, विजू जो था वो म्यूजिक को पसंद करता था और बिज्जू जो था वो मैथ को पसंद करता था। He would even go down with a high fever a day before the math exam. Math exam के पहले बिज्जू को बुखार सा आ जाता था। विजू ऑफन मॉक्ड बिज्जू, और विजू जो था वो काफ़ी बार बिज्जू पे चिल्लाता भी था, उसको डांटता भी था फॉर his maths phobia, उसके मैथ का डर को लेकर के। Most people in the family thought that Viju was gifted. बहुत सारे लोग घर में जो फैमिली में थे उसको लगता था कि विजू जो है उसको भगवान का स्पेशल गिफ्ट, स्पेशल पावर मिला हुआ because of his maths talent, क्योंकि उसका मैथ्स का जैसा टैलेंट है, मैथ्स बनाने का जो क्षमता है, उसको देख करके घर वाले सोचते थे कि विजू को बहुत अच्छा बुद्धि मिला हुआ है भगवान से। Musical talent seemed too common and no one praised Biju as much. और म्यूजिकल टैलेंट जो था बिज्जू के अंदर में वो काफ़ी कॉमन था लोगों के बीच में, और लोग उसको उतना ध्यान नहीं देते थे, प्रेज नहीं करते थे, शाबाशी नहीं देते थे। किसको? बिज्जू को, क्योंकि वो म्यूज़िक बजाता था, म्यूज़िक से प्यार था। म्यूज़िक को उतना लोग अच्छा नहीं मानते थे, लेकिन मैथमेटिक्स को बहुत अच्छा मानते थे, इसलिए विज्जू को लोग बहुत सम्मान से देखते थे।
So when Biju and Viju started treading through the darkening forest, their differences showed up. और जैसे ही बिज्जू और विजू जो है वो अंधेरा होते हुए फॉरेस्ट जंगल में जब वो गुजर रहा था तो उनका जो डिफरेंस था बीच में आपस में वो दिख रहा था कि Biju loved animals and birds and was walking in a relaxed way, observing nature all around and even humming a tune. ठीक है, तो यहाँ पे डिफरेंस क्या दिख रहा था, दोनों जब फॉरेस्ट में पैदल चल रहे थे, जंगल में पैदल चल रहे थे, अंधेरा जंगल में, तो बीजू जो था वो काफ़ी इंटरेस्ट ले करके चल रहा था क्योंकि उसको जंगली जानवर, उनको जानवर, चिड़िया ये सब बहुत पसंद था और वो आराम से चल रहा था जंगल में। ठीक है, पूरा नेचर को वो देख रहा था चारों तरफ से, जंगल को देख रहा था और गुनगुना करके चल रहा था। And even humming a tone, humming a tone मतलब वो अंदर ही अंदर हम्म, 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 ऐसा करके इंजॉय करता हुआ चल रहा था। लेकिन दूसरे ही पर, दूसरे ही साइड में जब हम लोग विजू को देखते हैं, जिसको मैथ से प्यार था, वो काफ़ी डरा हुआ था। Viju was scared of anything that was on fours. Viju जो था वो जानवर लोग से बहुत डरता था। वॉज ऑन फोर्स मतलब, मतलब जिनका चार पैर होते हैं उन लोगों से विजू बहुत डरता था। चार पैर किनका होता है? एनिमल का होता है। तो विजू जो है एनिमल से बहुत डरता था, उसको जंगल उंगल से प्यार नहीं था, म्यूजिक से प्यार नहीं था। He walked fearfully behind Biju and kept telling him to walk fast so that they could reach their grandmother's home soon. और बिजू जो है विजू के पीछे पीछे चल रहा था और विजू को बोल रहा था कि भाई जल्दी चलो ताकि हम लोग इस जंगल को पार कर लें और ग्रैंड मदर का घर जल्दी से जल्दी पहुंच जाएं। All of a sudden it was started to rain very happy heavily. अचानक से बहुत बारिश होने लगा, हैवी बारिश होने लगा। And they and neither carried an umbrella, और वो लोग छाता भी नहीं लाए थे। दे वर ड्रेंच्ड, ड्रेंच का मतलब बहुत भीग गए। दे वर ड्रेंच्ड, पूरा उसका कपड़ा उपड़ा भीग गया, सोख गया एकदम, पानी को सोख लिया, भीगा हुआ कपड़ा पहन लिया, वो पहना हुआ हो गया उन लोगों। They they were drenched and having skipped dinner, और वो लोग खाना भी नहीं खाए थे, रात को खाना छोड़ करके निकल गए थे। We are getting very hungry, और वो लोग काफ़ी भूखा फील कर रहे थे, बहुत भूख भी लग गया था और बारिश भी हो रहा था, कपड़ा भीग गया था, कपड़ा पानी से सोख, पानी को सोख लिया था पूरा। Biju suddenly stopped and said, Biju अचानक से रुकता है, बिज्जू मतलब कौन, जिसको म्यूजिक पसंद है, अचानक से रुकता है और बोलता है look a big tamarind tree, देखो यहाँ बहुत बड़ा इमली का पेड़ है, come let's climb up and sit here until the rain stop. और हम लोग चलो ऊपर चढ़ते हैं इस इमली के पेड़ में और बैठते हैं जब तक कि बारिश छूट जाता है। बारिश छूट जाए तब तक हम लोग वेट करते हैं, यहाँ बैठते हैं पेड़ के ऊपर में चढ़ो। विज्जू कहता है no I don't like to climb, मुझे ऊपर चढ़ना, क्लाइंब कर पेड़ पे चढ़ना अच्छा नहीं लगता है। विज्जू जिसको मैथ पसंद है। बिज्जू परसिस्टेड, विज्जू फिर भी उसको बोलता है कि नहीं नहीं, there is no other way, दूसरा कोई रास्ता नहीं है, चलो ऊपर चढ़ते हैं हम लोग। Come let me help you, आओ मैं तुम्हारी मदद करता हूँ पेड़ में चढ़ने के लिए। Saying so he quickly started climbing up the tree, और वो लोग ट्री पे चढ़ गया। Balancing himself on a low branch Biju helped his brother up, और बिज्जू अपने आप को बैलेंस करता हुआ एक निचला डाली पे बिज्जू को हेल्प करता हुआ ऊपर चढ़ाया। Soon both the boys sat on a long shady branch और वो लोग एक छायादार ब्रांच में बैठ गया जल्दी से, मतलब ऐसा ब्रांच जिसमें ऊपर से पत्ता ढका हुआ, बारिश का पानी उतना नहीं लगे। And waited for the rain to stop और वहाँ पे इंतज़ार कर रहा था कि, कि बारिश छूट जाए। But it continued to rain and it was was dark wet and scary और लेकिन बारिश छूट नहीं रहा था, बारिश कंटिन्यू था और बहुत ही अंधेरा था और भीगा हुआ था सब कुछ और बहुत डरावना लग रहा था, scary. In fear and exhaustion, डर के मारे और थकावट के वजह से विज्जू फेल एस्लीप और विज्जू जो था वो सो गया। But Biju was wide awake hearing the forest और लेकिन बिज्जू जो था वो जंगल का आवाज़ जो था उसको सुन सुन करके बैठा हुआ था और बातें कर रहा था, speaking to it with his music और म्यूजिक से बातें कर रहा था, ट्वंग ट्वंग डिंगा डिंगा ट्वंग ट्वंग ऐसा करके वो इंजॉय कर रहा था, अपना म्यूजिक अपना बोल रहा था और फॉरेस्ट को एंजॉय कर रहा था, अब बारिश जो हो रहा था उसको एंजॉय कर रहा था। Suddenly from somewhere down Biju heard a deep voice ask, Biju को अचानक से आवाज़ सुनाई दिया, who is that upon the tree, पेड़ के ऊपर में कौन है, ऐसा आवाज़, भारी आवाज़ सुनाई दिया, पेड़ के ऊपर में कौन है। Biju was afraid to answer, Biju बहुत डर गया उत्तर देने के लिए। Had his aunt sent someone, वो सोचा कि कहीं आंटी ने किसी को तो नहीं भेज दिया। He stopped playing the morsing and froze, उसने अपना मॉर्सिंग को बजाना बंद किया और चुपचाप हो गया। फ्रोज मतलब चुपचाप बैठ गया। The voice was quiet for a while, तो वो जो वॉइस आया, वो जो आवाज़ आया, वो कुछ देर तक शांत रहा। Then it said, फिर उसने कहा, I heard someone twanging the morsing, मुझे सुनाई दिया किसी ने यहाँ पे मॉर्सिंग को ट्वैंग ट्वैंग बजा रहा है। I know the instrument, मुझे ये इंस्ट्रूमेंट पता है। Who is that, यहाँ पे कौन छुपा हुआ है। कम डाउन, नीचे उतरो। I am the range forest officer, मैं रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर हूँ, मैं जंगल का ऑफिसर हूँ, जंगल का देखभाल करने वाला। The next thing Biju saw was the bright glare of the torch that he hit his face. और अचानक से वो देखता है, क्या देखता है Next थिंग बिजू देखता है कि उसने बड़ा सा टॉर्च जो जलाता है उसका रोशनी उसके चेहरे पे मार रहा था, ग्लेयर ऑफ द टॉर्च, बहुत तेज रोशनी मारा टॉर्च का उसके चेहरे पे। आहा वन यंग बॉय, आहा वन यंग बॉय, अरे यार इतना छोटा बच्चा है यहाँ पे। Did you run away from home, क्या तुम लोग घर से भाग गए हो? वो पुलिसमैन, वो जो फॉरेस्ट ऑफिसर है वो बोल रहा है। The searching light paused on Viju, और सर्च जो, जो वो लाइट था वो विज्जू पे रुका। Who woke with start, जो कि जैसे उसको लाइट पड़ा विज्जू को वो भी स्टार्ट हो गया उठने के लिए, वो सोया हुआ था, है ना। Another boy, what's going on, बोला अरे ये दूसरा लड़का भी है यहाँ पे, अरे यहाँ चल क्या रहा है। ये फॉरेस्ट ऑफिसर बोल रहा है अरे यहाँ दूसरा बच्चा भी है, यहाँ चल क्या रहा है। कम डाउन, नीचे उतरो क्विकली, जल्दी से नीचे उतरो, before the leopard catches you, नहीं तो तेंदुआ आ जाएगा। लेओपार्ड, लेओपार्ड मतलब जो चीता की तरह, चीता, लेओपार्ड जो है वो आ जाएगा, तेंदुआ।
चीता आ जाएगा। At the mention of leopard Viju jump down and Bijju followed. Leopard का नाम सुनते ही विजू जो है वो जंप कर गया और बिज्जू भी उसके पीछे जंप किया। Come I will take you to the safe place first. आओ हम तुम लोगों को लेकर के चलते हैं सबसे सेफ जगह पे, मतलब जहाँ पे कोई दिक्कत ना हो, जहाँ पे कोई डर ना हो। Where where are you coming from and where are you going? तुम लोग कहाँ से आ रहे हो बच्चे और कहाँ जाओगे? Holding the two boys firmly, one on either side, the ranger in uniform led the way through dark forest. दोनों साइड में अपने दोनों हाथ में दोनों बच्चों को दबा करके उठा करके वो चलता हुआ, यूनिफॉर्म में वो रेंज ऑफिसर था, वो बोल रहा है, बात करते हुए उन लोगों को डार्क अंधेरा फॉरेस्ट से वो निकल रहा था। There was a deadly silence. वहाँ बहुत ही बहुत ही डरावना साइलेंस था, मतलब कोई भी आवाज़ नहीं, एकदम सन्नाटा था। The mention of the leopard was terrifying, क्योंकि लियोपार्ड का जो बात था, चीता और तेंदुआ, इन जानवर का जो बात था वो बहुत डरावना था। दोनों बच्चे काफ़ी डर गए तेंदुआ का, ये लियोपार्ड का बात से। After walking some twenty minutes they reached a small forest office. बीस मिनट पैदल चलने के बाद वो लोग फॉरेस्ट में ही एक छोटा सा ऑफिस रखा है फॉरेस्ट ऑफिसर, वहाँ पे पहुँचा। The ranger push the boys through the door and quickly shut it tight. और रेंजर जो था वो दोनों बच्चों को अंदर धकेलता और दरवाज़ा को जल्दी से बंद कर देता है। There are leopards on those trees, on the tree you were sitting too. अरे जिस पेड़ पे तुम लोग बैठे थे, तुमको पता है वहाँ पे लियोपार्ड भी चढ़ता है उस पेड़ पे, उस पेड़ पे लियोपार्ड रहता है। You are lucky the leopards were somewhere else at that time. तुम लोग बहुत ही लकी हो, भाग्यशाली हो कि उस समय में लियोपार्ड जो है वो कहीं और था। And you escaped becoming their dinner, और तुम लोग बच गए, नहीं तो तुम लोग उसका भोजन बन जाते, लियोपार्ड तुम लोगों को खा जाता। Said the ranger with a sigh of relief. बहुत ही चैन का सांस लेते हुए वो जो रेंजर ऑफिसर था वो ऐसा बोला, अरे तुम लोग बच गए बाल बाल, नहीं तो तुम लोगों को वो लेओपार्ड खा जाता, डिनर बना लेता। He he gave the boys some simple kanji, मतलब rice broth, and pickle to eat and question them. दोनों बच्चों को, दोनों लड़कों को वो राइस खिलाया, अचार भी दिया, ठीक है, और उन लोगों को क्वेश्चन ऐसा पूछ, पूछ रहा था। He gave them a good scolding for trying to cross the forest at night. वो दोनों को बहुत गुड स्कोल्डिंग, स्कोल्डिंग मतलब डांट दिया, डांटा उन लोगों को, दोनों बच्चों को, दोनों लड़कों को काफ़ी डांटा, अच्छे से डांटा कि तुम लोग रात के समय में फॉरेस्ट क्रॉस कर रहा है, इतना डरावना जगह, यहाँ लियोपार्ड है, अदर जंगली जानवर है। Then he looked at them with a smile and said, और वो हंसते हुए, स्माइल करते हुए दोनों बच्चों को देखा और बोला, I was too naughty at your age but trying to go through a forest after sunset is foolish. मैं भी तुम्हारे जैसा शैतान था जब मैं तुम्हारे एज का था बचपन में, लेकिन इतने रात को और सूरज ढलने के बाद जंगल से गुजरना एक बेवकूफ़ी वाला बात है, foolish. Don't ever do it again, फिर से कभी ऐसा मत करना। Now get some sleep, अब तुम लोग दोनों सो जाओ। I will take you to your grandmother's place at the crack of dawn, मैं तुम लोगों को तुम्हारी दादी के पास ले करके जाऊंगा जैसे ही सुबह हो जाए। At the crack of dawn मतलब सुबह हो जाने पे। When it is more safe, तब उस टाइम में बहुत सेफ रहेगा, कोई खतरा नहीं रहेगा। He said with a twinkle in his eyes, वो आँख को चमकाते हुए बोले ऐसे। कौन बोला? फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर, दोनों बच्चों को कि सो जाओ तुम लोग, सुबह दादी के पास पहुंचा दिया जाएगा। Both the boys slept peacefully knowing that they were safe now. दोनों बच्चे शांति से सो गए क्योंकि उनको पता था कि वो लोग सेफ हैं। They woke up with the sheer excitement of reuniting with their mother, और वो लोग जाग गए सुबह, बहुत ही एक्साइटेड थे कि वो लोग अपने मम्मी से मिल पाएंगे अब। They left the forest office and reach their grandmother's place by the afternoon. वो लोग फॉरेस्ट ऑफिस से वो लोग निकलते हैं और निकल करके ग्रैंड मदर का जगह पे पहुंच जाते हैं दोपहर तक। The whole place was buzzing with the story of Bijju and Vijju's escape. और पूरा जो वो जगह था वहाँ पे बहुत ऐसा फैल गया ये बात। बजिंग मतलब पूरा चारों तरफ हल्ला हो गया बिज्जू और विज्जू का कहानी कि वो लोग कैसे रात को यहाँ से निकले। And how the morsing had come to their rescue, और मॉर्सिंग के वजह से वो लोग बच गए, रेस्क्यू हुआ उनका। क्योंकि मॉर्सिंग को वो लोग, वो बच्चा नहीं बजाता तो वो फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर कैसे पता चलता उसको कि यहाँ पे दो बच्चे बैठे हुए हैं इमली के पेड़ के ऊपर में। मॉर्सिंग का आवाज़ आ रहा था, ट्वैंग ट्वैंग इस तरह का मॉर्सिंग का आवाज़ आ रहा था, क्योंकि बिज्जू जो है मॉर्सिंग बजा रहा था। तो मॉर्सिंग को सुन के ही वो जो फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर है उन दोनों को बचा करके ले गया। अगर वो म्यूज़िक नहीं बजाता तो फिर वो लोग शायद वहीं फंसे रहते और शायद कोई लियोपार्ड जो है उन लोगों को खा जाता दोनों बच्चों को। तो म्यूज़िक उनका जान बचाया। Bijju could not believe his ear when Vijju patted him on his shoulder and said, Bijju, it is your music that saved us. तो बिज्जू को विश्वास नहीं हुआ अपने कानों पर जब उसका भाई विज्जू जो है उसका पीठ थपथपाया, उसके शोल्डर पे, उसके कंधे पे हाथ रखा और पीठ थपथपाया और बोला कि बिज्जू तुम्हारा जो ये म्यूज़िक है वो हम लोगों का जान बचा लिया यार, तुम म्यूज़िक नहीं बचाता तो ये ऑफिसर हम लोगों को देख ही नहीं पाता। I really wish I could play the morsing like you. मैं बहुत उम्मीद करता हूँ, मैं सोचता हूँ कि काश, काश, I wish, मुझे लग रहा है कि काश कि मैं भी मॉर्सिंग बजा पाता तुम्हारे जैसा, विजू बोल रहा है जिसको मैथ्स पसंद था। And I wish I could solve maths problem like you. और बिज्जू फिर वहाँ पे बोल रहा मजाक से कि हाँ I wish, मुझे भी, काश मैं भी तुम्हारे जैसा मैथ प्रॉब्लम सॉल्व करता यार। Maybe we can help each other out. ठीक है हम लोग एक दूसरे को हेल्प करेंगे, सेड बिज्जू। बिज्जू बोला साउंड्स लाइक अ प्लान, और ये एक प्लान की तरह लगा, said Vijju.
With a smile. Viju बोल रहा है कि हाँ ये एक, एक प्लान के जैसा लग रहा है, and a good one too, और एक अच्छा भी प्लान है ये। चलो अच्छा है, हम लोग एक दूसरे को मदद करेंगे, एक दूसरे को, तुम मुझे म्यूज़िक सिखाना, मैं तुम्हें मैथ सिखाऊंगा। तो ये मज़ेदार स्टोरी यहाँ पे ख़त्म होता है। आइए हम लोग फटाफट इसका क्वेश्चन आंसर का वीडियो भी इसके बाद देखेंगे, और इसका पहले एमसीक्यू हम लोग देख लेते हैं। एमसीक्यू को मैं बता देता हूँ, क्वेश्चन आंसर का लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा और ऊपर आई बटन पे भी लिंक मिल जाएगा। तो इसका एमसीक्यू है, which instrument did Biju play. तो बिज्जू क्या कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाता था? Morsing. What was the name of the boy's mother? Boys का मदर का क्या नाम था? रंगी अम्मा, है ना, ये वाला नहीं होगा, उधर वाला होगा। Who was stricter than any policeman और टीचर? पुलिसमैन से और टीचर से कौन स्ट्रिक्ट था? भाग्य थाई। What kind of phobia did Biju have? Biju को कौन सा डर था? मैथ्स का डर था। Who came to the boys rescue? Range forest officer उन लोगों को रेस्क्यू करने आया। तो ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you for watching, have a nice day.